स्वागत है आपका मेरी किचिन में तो आज हम कश्टर्ड पुडिंग बनाने वाले हैं तो आज मेरे थोड़ा गला भी खराव है तो वह इस मेरी थोड़ी एसी ब्रेक जैसे आ रहे हैं तो आपके लिए मैं समान बताती हूं मैंने क्या क्या लिया है साड़े तीन कप दूद लिया है और एक पेकिक मैंने टोस्त लिये है रस जिसको बोलते है एक बाउल चीनी जिसकी मैं चासनी बनाऊंगी और चार तेल्स्पून चीनी है जो मं कर्टर्ड वे डालूगी तीकीन टीन तेल्स्पून मैंने कर्टर लिया है और कुछ मुझा दूद डूसरा कप औरेंगे दो कप दूद इसमें डाल देंगे और एक कप दूद के अंदर में अपना जो कष्टड है वो ठंडे दूद में ही अपना घोलू लिए और इस दूद को हम बॉल होने तक उबाल आने तक इसको गारम होने देते तक हम अपना कष्टड पाउडर दोलेंगे तो देखिए हमने बॉल ले लिए और इसमें अपना कष्टड पाउडर लिए ले लेंगे आप इसकी आरा रोट या कॉन फुलावर पाउडर भी ले सकते हैं यह हमें ठिक करने के लिए है हमने लिया है तो इसको तरीके से एड़ करेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे इसको हम ते देखिए अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है आपको ध्यान रखना है दूद्ध एक दम ठंडा हो मतलब रूम टैम प्रेशे पर हो लेकिन गरम दूद नहीं हो नहीं तो आपके इसमें लम्स पर जाएंगे पूरी तरीके से मिक्स हो अब हमारा दूद भी बॉल हो गया है तो इसमें हम एड़ करेंगे तो सबसे पहले हमने जो चीनी लिया है चार टेल स्पून यह एड़ कर देंगे यह देखिए दूद्ध हमारा बॉल हो गया है तो इसमें हम अपनी चीनी एड़ कर देंगे इसको मिक्स कर देंगे बहुत ह तबी मजेदार और जटपट बनने वाली रेसिपी आपका जबी भी मन करें तबी भी आप टपट से बना के खा सकते हैं अब इसको लगातार चलाते हुए मैं इसको डालूंगी और लगातार चलाते हुए रहना है गैस को फ्लैम लोग कर दोंगी इसमें लगना भी चाहिए इ प्लैम आपकेंगे तो देखिए इद्धम गाड़ा हो गया है और देखिए उपार कितने अच्छे से कोटिंग आ रही है तो इसको ज्यादा नहीं पकाना है बस 3-4 मिनिट के लिए ही पकाना है कि पूरी तरह ही पक जाए इसमें मिक्स हो जाए और गाड़ा हो जाए तो इस पूरी तरह हो फिर सॉफ्टनी हो पाएंगे अब मैंने गैस का प्लैम आपकर दूरी इसके बाद हम अपनी चासनी तयार करेंगे लेकिन मेरे पास अल्रेडी बनी हुई चासनी है तो इसलिए मैं फिलाल के लिए नहीं बनाऊंगी चासनी जब लेकिन आप लोगों को जब बनाना है तो एक बोल चीनी लेनी है एक कप मतलब और हाप कप पानी और चासनी को मतलब ज्यादा थिक गाड़ा नी बनाना है हलका चिप चिपा बनाना है बस चासनी में तार नहीं लाने उतनी गाड़ी चासनी बनानी है मेरे पास अल्रेडी बनी हुई थी चासनी मैंने ज तो एक बोल चीनी और हाफ बोल पानी उस तरीके से बनाना है मैंने सोचा किसलिए खराब करना इसी से बना देते हूं इस वज़े से वेश्ट नहीं करना है तो मैंने एक ट्रे ले लिया है और इसमें हम अपने यह जो हमने टोस लिये हैं यह सेट करेंगे अच्छे से हर जगह इसको पूरी तरीके से सेट कर देंगे कहीं भी जगह नहीं रहनी चाहिए तोड़ लेंगे जहां पर भी इस तरीके से फैला हुआ कोई भी आप ट्रे लेने बर्तन लेने और यह जगह नीचे से खाली नहीं छोड़ना है इसकी तले में अच्छे से लगाना है पूरा इसको लगा लेंगे तो चली इसको बनाना से स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम चासनी लेंगे और चासनी गरम लेनी ठंडी नी लेनी है तो इसके अंदर नहीं तो यह सोखेगा ने ठंडी चासनी को तो हलकी हलकी इस पर हम चासनी डालेंगे पहले सबी में थोड़ी थोड़ी चासनी डाल देंगे इसमें मैंने 3-4 तेल स्पून मलाई ली है प्रेस मलाई अपो दिखाना भूल गी वह भी अड़ कर देंगे इसका थोड़ा टेक्च्चर अच्छा हो जाया क्रीमी एकदम और इसको मिला लेंगे अच्छे से अच्छे से मिक्स हो गया है थोड़ी दाने भी हो गया है जैसे मलाई के और आपका यह थंड़ा हो जाए कर चट तो इसको वापिस से थोड़ा गरम कर लेना है अब इसको हम इसमें फैलाएंगे अभी इसको हम इसके उपर फेलाएंगे इसकी लेयर देंगे पूरा अच्छे से कोट करेंगे इसको इस तरीके से और इसमें जो मैंने मलाई डाली है उससे का टेस्ट रिचनेस काफी बढ़ जाएगी और बहुती थोड़े समान से आपके पास जो भी घर में अवेलिवन है उसी से बन जाएगी तो आपको ज़्यादा बाहर से लाने की समान जरूरत भी नहीं पड़ेगी अब हम इसकी दूसरी लेयर लगाएंगे यह देखिए इसी तरीके से इसकी दूसरी लेयर लगा देंगे जहां पूरा नहीं आ रहा हुआ हम तोड़ तोड़ के सेट कर देंगे और एक दम एकवल लेयर लगाएंगे जिस में हम थोड़ी थोड़ी चासनी फिर जालेंगे जाधा नहीं जालेंगे थोड़ी थोड़ी मिठा नहीं होना चाहिए मैंनेफेटाशनी दाल ड़ीहें अभिसपे हम उतनी क स्टर्ट की कोटिंग देंगे कि अच्छे से पूरा इसको कोट करना है सारे को कोट करना है छोड़नी नहीं कहीं से भी जिले कि अच्छे से पूरा कोट हो जाना चाहिए कि यहां से थोड़ा टप गया है कि अच्छे से कोट कर दिया अपना ही सारा पूरा खाली करती है अब इसको मैं प्रिज में सैट होने के लिए गंटे के लिए रखूंगी एक से बेज गंटे के लिए रखूंगी एक तरीके से एक देज गंटे के बाद फिर निकाल के इसकी गानिश्यों करनेगे अब तक वह हमारे ठेंडा होगा हम अपने ड्राइपूट करके रख देंगे गानिश्यों के लिए तो ड्राइपूट तो मैंने अपने सारे कट कर दिये हैं और यह भी गंटा हो गया पर इसको मैं निकाल के लिए रही हूं यह देखिए सैट हो गया है यह अब इसके उपर हम गानिश्यों करेंगे यह हम इसमें सारी कार्निश्रिंग कर देंगे पिस ताकि अच्छे से कलर उभर के आए मेरी प्लेट थोड़ी गहरी कम है इसलिए थोड़ा उपर तक आ गया है आप ले तो थोड़ी गहरी प्लेट ले जिसमें आप बनाए तो अच्छे से बनेगा मतलब पूरा कि अधिक नहीं कर देखिया अब इसको हम तीज से चाल गंटे के लिए रखेंगे ताकि पूरा अच्छे से सोख ले उसके बाद इसको हम निकालके कट करेंगे तो देखे, हमने यह निकाल लिया है और इसको हम कट लगाएंगे अभी 3 गंटे होगे इसको रखे लोगे इसको रखे वे प्रीज मेन जितने बड़े पीस आप बनाना चाहें उतने बड़े पीस बनाएं कि देखिए हमने चारो तरफ कट लगा दिये अभी हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं जली इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं किसी भी स्पैचुला से इसको इस तरीके से हम निकालेंगे देखिए इसकी कितनी अच्छी लेयर और कितनी स्वीट डिस बनके तयार हुई है हमारी इसी तरीके से हम सारे निकाल के प्लेट में सर्ग कर लेंगे तो देखिए हमारी कश्टर पूरिंग बन के तयार है इतनी स्वीट और टेस्टी बनी है तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक सेर सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकोन को प्रेस कीजिए थैंक्यू